नमस्कार, आप देख रहे हैं जेयू टीवी और मैं दिव्या शर्मा आज आपको हाल ही में देश में हुई एक ऐसे मर्डर केस के बारे में बताने जा रही हूँ जिसके बारे में शायद आपको पता नहीं होगा। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ अंकिता मर्डर केस के बारे में। अंकिता भंडारी 19 साल की लड़की अचानक एक रिजॉर्ट से गायब हो जाती है और उसकी लाश चीला बैराज से लगभग 8 किलोमीटर दूर नदी में फंसी हुई मिलती है। उत्तराखंड के पौड़ी गांव में रहने वाली 19 साल की मासूम को क्या पता था कि उसकी नौकरी नौकरी नहीं बल्कि मौत का जाल है। उसको होटल मैनेजमेंट में इंटरेस्ट था और इसी वजह से उसके पेरेंट्स ने उसे यह कोर्स करवाया। समय बीतता गया और उसे अब नौकरी ढूंढने में दिक्कत आ रही थी। तब उसे अपने किसी जानकार से एक रिजॉर्ट में रिसेप्शनिस्ट की जॉब के बारे में पता चला। रिजॉर्ट चूंकि उत्तराखंड के एक ताकतवर नेता के बेटे का था और अंकिता को नौकरी की ज़रूरत भी थी, इसलिए उसने ये नौकरी करने का फैसला किया और इंटरव्यू क्लियर करने के बाद उसने 18 अगस्त को यह विंत्रा रिजॉर्ट ज्वाइन किया, जो कि उसके घर से लगभग 150 किलोमीटर दूर था। इसी वजह से रिजॉर्ट में वह एक कमरा लेकर रहने लगी।
18 सितंबर दोपहर तीन बजे आखिरी बार अंकिता को रिसोर्ट के कुक ने गुस्से में अपने कमरे में जाते हुए देखा। 19 सितंबर सुबह 11 बजे रिसोर्ट का ओनर पुलिस स्टेशन जाकर अंकिता के लापता होने की रिपोर्ट लिखवाता है और बताता है कि रात को वो अपने रूम में सोने गई, सुबह वह अपने ड्यूटी पर नहीं आई और उसका फोन भी बंद आ रहा है। 19 की दोपहर को ही वो अंकिता के घर पर कॉल करके यह बताता है कि उनकी बेटी लापता है। 20 सितंबर अंकिता के पापा को उसके एक बेहद करीबी दोस्त से पता चलता है कि उसकी अंकिता से 18 की दोपहर को बात हुई थी और वो काफी परेशान थी। तब उसके पिताजी को रिसोर्ट के मालिक पुलकित पर शक होता है और चार घंटों की मिन्नतों के बाद डीएम की सिफारिश से पुलिस 22 को पुलकित के खिलाफ मुकदमा दर्ज करती है। 23 सितंबर को नेशनल मीडिया पर मामला बढ़ने के बाद पुलिस ने पुलकित को गिरफ्तार किया और पूछताछ में पुलकित ने यह कबूला कि उन्होंने 18 को अंकिता का मर्डर किया था।
तहकीकात में यह पता चलता है कि 18 सितंबर को पुलकित और अंकिता की लड़ाई हुई थी। दोपहर को पुलकित उसका मूड ठीक करने के लिए उसे घुमाने ले जाता है। रिजॉर्ट से तकरीबन 8 किलोमीटर दूर उत्तराखंड के चिल्ला बैराज पर अंकिता को छोड़कर बाकी तीन लोगों ने शराब के नशे में उससे लड़ाई की और पुलिस को उन पर शक ना हो, इसलिए पुलकित ने अगले दिन पुलिस कंप्लेन कराई। लेकिन अभी भी सवाल वहीं का वहीं है, कत्ल हुआ तो क्यों हुआ? दरअसल पुलकित का रिजॉर्ट हाईवे से लगभग 8 किलोमीटर अंदर होने के कारण अच्छा नहीं चलता था। इस वजह से उसके दिमाग में एक घिनौना ख्याल आया और रिपोर्ट के मुताबिक वह उस रिजॉर्ट में प्रोस्टिट्यूशन का धंधा कुछ सालों से शुरू कर दिया था।
और वह अंकिता को भी इस धंधे में घसीटने की कोशिश कर रहा था। जब अंकिता नहीं मानी तो उसने अंकिता का कत्ल कर दिया। तो ये थी अंकिता की कहानी। इसी के साथ सावधान रहे, सतर्क रहे और देखते रहें जेयू टीवी।